बेवजह सड़क पर निकलने वाले वाहन चालकों के खिलाफ कार्यवाही। अजमेर पुलिस ने संपूर्ण लॉकडाउन के दौरान सख्त रवैया अपना लिया है। कोरोना वायरस के मद्देनजर यातायात पुलिस और सख्त हो गई है। बेवजह शहर में गाड़ियां पर घूमने वालों के वाहन जब्त कर रही है, जिससे कि वह अपने घरों के अंदर ही रहें। पुलिस कप्तान कुंवर राष्ट्रदीप ने एक ऑडियो जारी कर आमजन से घरों में रहने की अपील की है। आज सुबह से ही यातायात पुलिस और जिला पुलिस एक्शन मोड में आ गई है। पुलिस ने सड़क पर बेवजह आने वाले वाहन चालकों को रोका और उनके वाहन या तो जब्त किए या चालान काटे। पुलिस ने आमजन से अपील की है कि कोई भी व्यक्ति बेवजह घर से नहीं निकले, अन्यथा पुलिस को उनके खिलाफ कार्यवाही करनी पड़ेगी। कोरोना जैसे घातक वायरस से बचाव के लिए घर में रहना ही आवश्यक है। पुलिस सड़कों पर आमजन के लिए 24 घंटे खड़ी हुई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 21 दिनों के लिए लॉकडाउन का आदेश किया है।
सभी थानाधिकारी ध्यान दें, कल से तीन सप्ताह का लॉकडाउन शुरू हो रहा है। हमारे सामने कुछ गंभीर चुनौतियां आने वाली हैं, जैसे कि बहुत से ऐसे लोग जो कि आवश्यक सेवाओं से जुड़े हुए हैं, उन्हें अपने अपने गंतव्य तक पहुंचना होगा। बहुत सारा ऐसा सामान जो एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचना जरूरी है, उसका मूवमेंट होगा। साथ ही साथ लोग सामान खरीदने के लिए घरों से भी निकलेंगे। थानाधिकारी अपने हर पॉइंट पर लगे जाब्ते को ये ब्रीफ करें कि एक और आवश्यक सेवाओं से जुड़े हुए सभी लोगों का मूवमेंट कंटिन्यू रहेगा। वो अपनी आईडी दिखाते हैं, उन्हें उनकी आईडी देख करके विनम्रतापूर्वक उनसे आईडी पूछें और उन्हें उनके गंतव्य तक जाने दें। इसी प्रकार जो भी ट्रक निकल रहे हैं, जो भी ऐसे सामान ले जा रहे हैं, उन ट्रकों को अनुमति देनी है। कहीं पर भी सामान ले जाने वाले वाहनों को नहीं रोकना है। उनका आवागमन उनका लगातार चलते रहना जरूरी है ताकि आवश्यक वस्तुओं की कहीं कमी नहीं पड़े। इसके साथ ही साथ आपको अपने क्षेत्र की गलियों पर, आपको अपने क्षेत्र के जनरल स्टोर आदि पर भी नजर रखने की जरूरत है ताकि कहीं पर कोई भीड़ लगा करके इस पूरे लॉकडाउन को खराब नहीं कर रहा हो, इसका उल्लंघन नहीं कर रहा हो, लोग अपने निजी वाहनों से निकल नहीं रहे हों। केवल वो लोग ही अपने निजी वाहन का प्रयोग करें जो आवश्यक सेवाओं से जुड़े हुए हैं, चाहे वो सरकारी विभागों के कर्मचारी हों या फिर प्राइवेट क्षेत्र जिसमें दूरसंचार शामिल है, जिसमें कि पावर सेक्टर शामिल है, उन सभी क्षेत्रों से जुड़े हुए लोग अपने वाहनों का इस्तेमाल कर सकते हैं। पर आम आदमी अपने घरों से घूमने के लिए या सामान खरीदने के नाम पर अपने वाहनों को लेकर नहीं निकले। यदि वो ऐसा करते हैं तो उनके वाहन सीज करें ताकि ये मैसेज स्पष्ट हो जाए कि अगले तीन सप्ताह तक उन्हें अपने वाहनों का इस्तेमाल नहीं करना है। इस पूरी प्रक्रिया के दौरान सभी पॉइंट पर धैर्य के साथ में जाब्ता हर गुजरने वाले वाहन वाले व्यक्ति से पूछे कि वो किस कारण से निकल रहा है। यदि उसके पास ठीक वजह है तो उसे जरूर जाने दें। कई लोग ऐसे हो सकते हैं जिन्हें चिकित्सीय आवश्यकता हो, किसी को दिखाना हो या कोई किसी तरह का घायल होने की स्थिति में भी हो सकता है। उन सभी लोगों का मूवमेंट नहीं रुकना चाहिए। इसी के साथ ऐसे लोगों के खिलाफ लगातार सख्ती से कार्रवाई भी होती रहनी चाहिए जो इस पूरी समस्या को नहीं समझ रहे हैं, जो लगातार अपनी आदत के कारण अपने घरों से निकल रहे हैं और वो इस पूरी व्यवस्था को, इस पूरे लॉकडाउन को खराब कर देना चाहते हैं। दोनों चीजों में एक बहुत बैलेंस बनाने की आवश्यकता है। अजमेर के सभी लोग जो हैं एक बार हमारे कार्यवाही को समझ जाएंगे तो वो अपने आप घरों से निकलना बंद कर देंगे। कल जो भी पुलिस कार्रवाई होगी उसमें हमें इन दोनों चीजों के बीच अपना बैलेंस समझना है और बहुत ही गंभीरता से उस लिस्ट को जो कि आपको बार-बार भेजी जाती रही है, उस एग्जाम्पशन को समझना है। इसमें मेडिकल स्टोर्स में काम करने वाले कर्मचारियों को भी आपको अनुमति देनी है, भले ही उनके पास में कोई आईडी नहीं होती है, वो अपने मेडिकल स्टोर का कागज और उसमें अपने मेडिकल स्टोर के जो उसके आ, मालिक हैं उनकी तरफ से जारी पत्र के आधार पर आपके सामने अगर वो पत्र दिखाता है तो आप उसे अनुमति दें ताकि वो अपनी दुकान पर पहुंच सके और मेडिकल स्टोर खुले रह सकें। कहीं कहीं पर हो सकता है आपको अपने विवेक का इस्तेमाल करना पड़े, तो अपने विवेक से सोचें कि इस व्यक्ति को वहां पहुंचना किसी आवश्यक सेवा के लिए जरूरी है या नहीं। अगर जरूरी लगे उसे अनिवार्य रूप से उस सेवा पर जाने दें। हमें एक और सख्ती करनी है तो एक और सभी आवश्यक सेवाओं को सुचारू रूप से चलाते भी रहना है। आप सभी का काम बहुत महत्वपूर्ण है। आप सभी के द्वारा जो फील्ड में किया जाएगा उसका इस लॉकडाउन पर बहुत गंभीर असर पड़ने वाला है। जिम्मेदारी के साथ अपना काम करें और इस व्यवस्था को अच्छे से लागू कराएं। धन्यवाद।